हेलो जी नमस्ते स्वागत करती हूँ आपका आपके अपने ट्रिपल एस हिंदी टैरो में तू लिब्रा यानि तुला रासी आज हम लिब्रा के लिए रीडिंग करेंगे जो ओवर होल होगी और ये एक जनरल रीडिंग है ये सब के साथ वैलिड नहीं होती ये किसी के साथ हो भी सकती है नहीं भी हो सकती तो चलिए देख लेते हैं कि युनिवर्जी क्या गाइड करते हैं क्या बताते हैं तो गाइज मेरी वीडियो आज काफी लेट है और आज आप मुझे अच्छा स्पोर्ट कर रहे हैं सहयोग दे रहे हैं तो प्लीज अपना प्यार और आशिरव बनाए रखिए सब्सक्राइब कीजिए चैनल को और नए नए कमेंट कीजिए जिससे मुझे मुझे मौटिवेशन मिले तो चलिए देख ले तिंक बार युनिवर्जी काइड में प्लीज लिप्रा कर दस अक्टूबर से 17 अक्टूबर तक दिन कैसे रहने वाले हैं उनिव बिजनेस और सिंगल्स रिलेशन्शिप एंड लास्ट काड हमारा आता है घायडिंस का तो घाल्थ ये सीकस और पेंटिकल्स का ड़ है और ये हैल्थ के लिए आया है तो लिबरा का ही काड है वैसे भी ये लिबरा राशी का काड है तो लिब्रा आप काफी सूरवीर हैं, काफी बाहदूर हैं, आपने हेल्थ का काफी अच्छे से ध्यान रख रहे हैं आप गरीब लोगों की भी मदद करते दिखाई दे रहे हैं कि जो लोग गरीब हैं जो अपनी दवाया नहीं ले सकते, जो बिमार हैं उनकी आप कही न कहीं पैसे से मदद कर रहे हैं या उनकी जैसे भी हो हेल्थ वायस कैसे भी मदद आप उनकी करते दिखाई दे रहे हैं लेकिन आप नाप तोल कर उनकी मदद कर रहे हैं उनको जांच पड़ताल करके कि क्या रियल में ये बिमार हैं क्या इनको medication की जुरूरत है क्या इनको check-up की जुरूरत है तो तब ही आप उनकी मदद कर रहे है जिस और उसके बदले में आप उनसे प्यार पाना चाहते हैं ये give and take का कार्ड है तो अगर आप उनको कुछ दे रहे हैं तो उसके बदले में आप उनसे आशिरवाद चाहते हैं मुहबबत चाहते हैं प्यार चाहते हैं तो आप गरीब लोगों की मदद करते हैं उनके health का ध्यान रखते हैं उनके check-up पर पैसा खर्चते हैं तो जो लोग बिमार थे हो सकता है कि आप उनकी जो लोग बिमार हैं उनका आप काफी मदद कर रहे है तो और आप साथ-साथ अपने हेल्थ का भी ध्यान रखिए आप काफी अच्छे दिखाई दे रहे हैं काफी सम दिखाई दे रहे हैं बिमारी से दूर दिखाई दे रहे हैं आपका स्वास्ते लिब्रा अच्छा दिखाई दे रहा है तो फिर भी आप समय पर घूमिए फिर ये समय पर ध्यान दीजिए मेडिटेशन वगरा करते रहिए योगा कीजिए और खाने पीने का ध्यान रखिए आप अपने स्वास्ते को अच्छा रख सकते हैं ये बैल्ट के लिए है जिन लोगों को हो सकता है कि पास्ट में काफी गाटा हुआ हो तो फिलाल उनको अच्छी ओपरजुनर्टी मिलती नजर आ रही है काफी सक्सेस मिलती नजर आ रही है और हो सकता है कि कहीं ना कहीं कोई रिस्ता कोई रिस्ता आपके घर आ रहा हो या कोई अच्छी जोब मिल रही हो या तो हो सकता है कि कोई बच्चा भी हो रहा हो आपके घर में नया बच्चा आ रहा हो जिसके आने से आपके finance पेबरी काफी अच्छा असर पड़ रहा है आपके गरोध काफी अच्छी दिखाई दे रही है ने मोर फेम मिलता दिखाई दी रहा है या फिर जो लोग शादी सुदा है हो सकता है कि आप नया घर बनाना चाह रही है नई opportunity आपके पास है कुछ ना कुछ आप celebrate करते नजर आ रही है जिससे आपकी काफी growth बढ़ने के आसार दिखाई दी रही है financially आप काफी stable दीख रहे है cheers करते नजर आ रहे है तो ये students के लिए है congratulations students आपके लिए ये काफी अच्छा काड़ आया है कि जो काफी लंबे समय से इंतजार कर रहे थे जो आपको मदद नहीं मिल रही थी ओ सकता है पैसे से लेकर आपको problem हो कहीं financial problem की वज़े से भी आप अपना career ना बना रहे हो अपनी पढ़ाई ना कर रहे हो देश में ना जा रहे हो पासपोर्ट वीजा ना मिल रहा हो कहीं ना कहीं मतलब financially आपको मदद मिलती नजरा रही है हो सकता है कि दादा पर दादा की मदद से आपके कुछ काम बन सकते है या तिसरे जो आदमी पहले जो पढ़ाई कर चुका है जो इसमें काफी intelligent है अगर आप उसकी बड़े बुजुर्ग की या किसी mentor की किसी गुरू की सला लेकर पढ़ाई करते हैं तो आप काफी इसमें success हो सकते हैं काफी इसमें आपको success मिल सकती है और कोई ना कोई ऐसी opportunity जो आप को name और fame दिला सकती है आपके बड़े बुजुर्गों का नाम रोशन कर सकती है तो ऐसा भी result आता आपका नजर आ रहा है आप मेहनत कीजिए, effort कीजिए और इस तरह के result पाईए अनर जी आपके favor में है दासन ये जोग के लिए है, congratulations तो काफी अच्छा card आज क्या बात है Libras, हर चीज की काफी अच्छी card आपके favor में दिखाई दे रहे है तो हो सकता है कि युनिवर्स जी हर चीज में आपका अच्छा समय चल रहा है तो दासन का ये card है, जोग वालों के लिए आपको काफी अच्छी जोग मिल सकती है जो तयारी कर रहे थे उसमें success हो सकते हैं जो already जोग में है उनको अच्छा rank मिल सकता है अच्छा ओदा मिल सकता है अच्छी power मिल सकती है आप एक powerful इनसान बन सकते हैं लेकिन आपको एक बच्चे की energy के साथ रहना पड़ेगा अगर एक बच्चे की energy के साथ बिलकुल मतलब प्यार से पेश आते हैं कोई छलावा नहीं करते कोई दोखा नहीं करते कोई छल कपट नहीं करते तो आप इसमें काफी आगे जा सकते हैं काफी तरक्की पा सकते हैं तो enjoy कीजिए मज़े कीजिए आपकी जोग काफी stable होती नजर आ रही है हर चीज में success success and success दिखाई दे रही है judgment तो ये ये business के लिए है हो सकता है कि past में आपका business loss में चला गया हो नुकसान हुआ हो तो आप भगवान से प्रार्थना कर रहे है कि आप इसमें एक मौका और पाना चाह रहे है तो आपको एक नई शुरुवात नई beginning इसमें दिखाई दे रही है यूनिवर्सी आपके साथ है आप फिर से उठकर चलिए अपने business में नई शुरुवात कीजिए आप अपने business को दुबारा से चलाईए मौका दीजिए या जो business जो आपका गाटे में हुआ था उसी business को आप दुबारा से उठा सकते हैं यूनिवर्सी आपको एक मौका दे रही है energy आपके favor में आ रही है तो आगर आप इसमें कोशिश करते हैं effort लगाते हैं मैनत करते हैं तो आप अपने खोई हुए नुकसान को भी इसमें फायदे में ले सकते हैं profit में ले सकते हैं तो नई beginning नई शुरुवात की इसमें जरूरत है और prayer meditation आप जरूर कीजिए भगवान में आस्ता लगाए भगवान आपकी मनोकामना पूरे करेंगे जिस चीज में आपको जिस business में आपको नुकसान हुआ था अगर आप नई शुरुवात करते हैं तो दुबारा से आप इसमें ग्रो करते दिखाई दे रहे हैं ये ये singles के लिए है आप काफी confused हैं काफी प्रेशान हैं और काफी पस्तावा करते भी आप दिखाई दे रहे हैं तो आपको बहुत बड़ा दोखा दिया है और सामने आपको सब opportunity दिखाई दे रही है कोई कमी दिखाय नहीं दे रही फिर भी आप समझोता नहीं कर पा रहे तो आपको इन सब से बाहर निकलना पड़ेगा आपको decision लेना पड़ेगा कि हो सकता है कि आपके पास कई रिष्टे आए हो तो आप उसमें प्रेशान है confused है कि किसके साथ relation बना जाए किसके साथ प्यार म महबत की जाए किसके साथ आगे बढ़ा जाए तो हो सकता है कि दोखे की वज़े से आप जो दोखा मिला है उसकी वज़े से आप प्रेशान हैं लेकिन कहीं न कहीं आतको जाँच परताल करने के बाद आपको समझोता करना पड़ेगा तब ही आप इस रिष्टे में आगे ब जाहिए आप दुबारा से दोखा खा सकते हैं दा एंप्रेस ये रिलेशन्शिप के लिए है ये आपका काफी अच्छा कार्ड है आप हर चीज से भरपूर है सब चीजों की फैसिलिटी है आपका रिलेशन काफी अच्छा दिखाई दे रहा है आप एकदम इंडिपेंडेंट है फ्रीडम है आजाद है कि आपका मतलब प्यार मुहबत काफी अच्छी है आपके उपर कोई प्रेशर नहीं दिखाई दे रहा कोई कोई छलावा नहीं है जिससे भी आप अगर आप रिलेशन्शिप में हैं और शादी करना चाहते हैं तो ये रिलेशन आपके लिए काफी अच्छा हो सकता है और अगर आप सिंगल है मतलब शादी शुदा है और आप न्यू मेरिड है तो हो सकता है कि आप कंसीव कर सकते हैं आपके गर बच्चा आ सकता है तो ये एक बच्चे का भी कार्ड है हो सकता कि लंबे समय से आपको इसका इंतजार हो तो आपको इसमें ए एक बच्चा भी uição सकते हैं और जो आ उनके घर में नया बच्चा आ सकता है ॑शवा प्रिज़ें लोगिखे हैं तो अनव जो थोड़ा सा इय जेफिन दिखावे में भी काफी भी जॉस में भी काफी बिल्यू करते हैं 12 पी 12 रासियां आप के साथ हैं यूनिवर्जी आप के साथ है आपका रिलेशन आपका आपकी शादी आपका मेरिड लाइफ अच्छी दिखाई दे रही है तो और आप स्टेबल अब काफी अच्छे दिखाई अगर आप काम करते हैं अगर जोस में जादा एक्श ना दिखाए ज़ादा जोस में ना रहे जादा गुश्य में ना रहे जो आप बिना सोचे समझें कुछ भी बोल देते हैं अगर आप अपनी बारी पर थोड़ा सा कंट्रोल करते हैं और सब को प्यार से पेश आते हैं तो आप एक अच्छी नई बिगनिंग नई शुरुवात जिस चीज में भी करते हैं आप काफी अच्छी ग्रोथ उसमें पा सकते हैं नेम और फेम आप उसमें पा सकते हैं नई बिगनिंग नई शुरुवात आप कर सकते हैं लेकिन थोड़ कि आप काफी अच्छी ग्रोथ और ग्रोथ कर सकते हैं लेकिन फिर भी थोड़ा सा अपनी वानी पर कंट्रोल कीजिए ताकि लोग इससे हर्ट ना हो तो आज के लिए इतना ही तो फ्रेंड्स प्लीज मेरी वीडियो को लाइक कीजिए शेयर कीजिए सब्सक्राइब कीजिए एक कमेंट्स कीजिए अच्छे अच्छे कमेंट्स कीजिए क्योंकि उससे मुझे मौटिवेशन मिलता है और बढ़ावा मिलता है और अपना प्यार अपना आशिर्वात मुझे बनाए रखिए फिर एक नई वीडियो के साथ बहुत जल्दी मिलेंगे तब तक के लिए नमस और